दियर फ्रेंट्स दिस इज निशान त्रस्तोगी एंड यू आर वॉचिंग सी एनर आई अब इस कोश्चन को देखते हैं कोश्चन कर रहा है असरसन रीजन का कोश्चन है आप से कह रहा है कि एलकोहल्स रियक्ट बहुत ऐस ग्यूक्लोफाइल और आप्शन को मैंने शॉट्र कट में दिया हुआ है देख सकते हैं असरसन पर रिजन इनकरेक्ट है और रिजन करेक्ट है तो हमको यहां पर चारों आप्शन देखना है कि भाई कैसे क्या होगा तो चलो हम यहां पर इसको समझ लेते हैं देखो तुम करते हैं तुम एलकोहल का अगर मैं पूछूँ तो तुम फॉर्मूला बताऊगी कि सर रो एच जो होता है वो रिप्रेजेंट करता है कि इसको एलकोहल को यहां पर मिलेपाद दो आप्शन है कि मैं आरो बांड ब्रेक कर सकता हूं और मैं वह ब करो यहां नहीं का डान ब्रेक कर रहे हो तो उसरो केस केस सब्सक्राइब करेंगा अब इसकी एक रियक्शन ऑर थोड़ा कि देखेंगे अच्छा अब मालू मैंने से कंड में ब्रेक कि आप क्या कर रहा हो और H के बीच bond break कर रहा हो तो फिर से more electro negative की तरह चला जाएगा तो इसका मलब है कि RO पे minus आ जाएगा और H पे plus आ जाएगा अब यह किसकी तरह दिखाई दे रहा है तो यह NU minus की तरह दिखाई दे रहा है इसका मतलब यह हो जाएगा कि assertion correct है और reason incorrect है तो assertion correct और reason incorrect तो c option जोगा इसका correct option हो जाएगा reaction में देख लेते हैं मालनो मैंने क्या किया ROH लिया मालनो मैंने ROH लिया और इसकी reaction करा दी किसी carbonium mind के साथ जैसी कराई तो इसने loan पर electron इसको donate किये और donate करने के बाद में यहां पर हो जाएगा यह R और O और O पर चला गया H इस पर प्लस चार यहां से C जो हो है वह यहां पर यह लग जाएगा इस तरह से ठीक है ना clear अब यहां पर इसके बाद क्या करेगा यह एच प्लॉजिटिव को रिलीज करेगा और यह बना देगा आर ओ और यह सी बना देगा इस तरह से component बन गया तो यहां पर इसने loan पर loan पर donate किया अब बॉंड कौन सा RCH2 OH है ठीक है ना और इसकी reaction मैंने क्या किया proton के साथ किया तो इसका protonation पहले कर दिया protonation करने का मतलब यह कि मुझे क्या करना है CO bond को break करना है यहां पर मैंने OH bond को break किया मैं CO bond को break करूंगा जो की protonation से possible है protonation किया इसने loan pair electronics को दिया और देने के यहां पर मैंने क्या किया कोई X- ले लिया BR- कुछ भी ले सकते हैं तो यहां पर इसने क्या किया इसके उपर attack किया यहां से वाला bond break हो गया तो आपको sound में आ रहा है कि यहां पर कार्बोनिय जा रहा है और यह क्या कर रहा है यह इलेक्ट्रोफाइल की तरह भाग रहा है इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट कर रहा है तो यहां पर यह क्या कर रहा है इलेक्ट्रोफाइल की तरह एक्ट कर रहा है अब आपको ज्यादा clear हो गया होगा ठिक तो यहां option c जो है वो correct option हो जाएगा